नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
दुमका पेट्रोल कांड में शाहरुख दोषी करार। Jharkhand के दुमका में हुए बहुचर्चित युवती हत्याकांड मामले में विशेष न्यायालय ने दोनों आरोपियों को दोषी करार दिया है। अदालत सजा के बिंदु पर 28 मार्च को अपना फैसला सुनाएगी। प्रथम अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश सह पोक्सो से संबंधित मामले से जुड़े विशेष न्यायालय के न्यायाधीश रमेश चंद्र ने इस केस में सुनवाई करते हुए किशोरी के ऊपर पेट्रोल डालकर जलाने वाले सिरफिरे आशिक शाहरुख और उसके सहयोगी नईम उर्फ छोटू को दोषी करार दिया है। बता दें, नगर थाना क्षेत्र के रहने वाले शाहरुख हुसैन और नईम उर्फ छोटू खान ने 23 अगस्त 2022 की रात उसकी इलाके में रहने वाली 17 वर्षीय किशोरी के घर पहुंचकर घटना को अंजाम दिया था। दोनों ने पीड़िता के घर की खिड़की से उसके ऊपर पेट्रोल छिड़क दिया था और माचिस से आग लगा दी थी। एक तरफा प्रेम में इस घटना को अंजाम दिया गया था। दोषी करार दिया गया शाहरुख पीड़िता किशोरी से एक तरफा प्यार करता था। इस एक तरफा प्यार को किशोरी ने ठुकरा दिया तो शाहरुख को नागवार गुजरा। फिर उसने युवती को पेट्रोल डालकर जिंदा जलाने की धमकी भी दी थी। वह 23 अगस्त की अहले सुबह बोतल में पेट्रोल लेकर आया और किशोरी के कमरे की खिड़की से ऊपर पर पेट्रोल डाल दिया था। Kalpana Soren के ट्वीट पर सीता सोरेन का पलटवार। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के सोशल मीडिया एक्स को हैंडल कर रही उनकी पत्नी Kalpana Soren ने बुधवार को सुबह एक ट्वीट किया था। यह ट्वीट सीता सोरेन के Jharkhand मुक्ति मोर्चा छोड़ भाजपा का दामन थामने के बाद किया गया था। इस ट्वीट पर अब शिबू सोरेन की बड़ी बहू सीता सोरेन ने पलटवार किया है। बता दें, जामा विधानसभा क्षेत्र के पूर्व विधायक और अब भाजपा नेता सीता सोरेन ने सोशल मीडिया साइट एक्स पर Kalpana Soren के पोस्ट के जवाब में एक पोस्ट लिखा। उसमें उन्होंने अपने गुस्से का इजहार किया है। एक के बाद एक साथ ट्वीट करके सीता सोरेन ने अपनी व्यथा भी व्यक्त की है और गुस्से का इजहार भी किया है। उन्होंने कहा है कि स्वर्गीय दुर्गा सोरेन के नाम की दुहाई देकर घड़ियाली आंसू बहाने वाले लोग मेरे मुंह में उंगली न डाले। मैंने और मेरे बच्चों ने मुंह खोल दिया तो भयावह सच्चाई उजागर हो जाएगी। फिर न जाने कितने लोगों की राजनीति सत्ता सुख भोगने का सपना चूर-चूर हो जाएगा। गांडे उपचुनाव के बाद चंपई की कुर्सी छिन जाएगी, निशिकांत दुबे। गांडे विधानसभा उपचुनाव के बाद मुख्यमंत्री चंपई सोरेन की कुर्सी छिन जाएगी। उक्त बातें गोड्डा से भाजपा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने पत्रकारों से कही है। उन्होंने कहा है कि पूर्व सीएम हेमंत सोरेन की पत्नी गांडे उपचुनाव मुख्यमंत्री बनने के लिए ही लड़ना चाह रही है।
अगर कल्पना गांडे उपचुनाव में जीत हासिल करती है तो सबसे पहले चंपई सोरेन को ही सीएम पद से हटाकर खुद सीएम बनने का प्रयास करेगी, लेकिन भाजपा गांडे में भी कल्पना को जीतने नहीं देगी। डॉक्टर निशिकांत ने कहा है कि कल्पना राजमहल लोकसभा से लड़ेगी या गांडे विधानसभा से लड़ेगी, इसका अभी कोई ठिकाना नहीं है। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस को अमेठी व रायबरेली जैसी पुश्तैनी सीट छोड़नी पड़ रही है। इन दोनों सीटों पर कांग्रेस को उम्मीदवार नहीं मिल रहा। ठीक उसी तरह कांग्रेस को गोड्डा सीट में भाजपा से मुकाबला करने के लिए उम्मीदवार नहीं मिल रहा है। दुमका में विधवा पर एसिड अटैक, देवघर रेफर। दुमका जिले के सरैयाहाट थाना क्षेत्र के दौंदिया गांव में बुधवार को एक सनकी प्रेमी के साथ चलने से मना करने पर गांव की एक 35 वर्षीय विधवा महिला के सिर पर एसिड अटैक कर दिया गया। बताया जा रहा है कि उसने बैटरी का पानी डालकर उसे बुरी तरह से जख्मी कर दिया है। इस मामले में जानकारी मिली है कि बुधवार को पीड़ित महिला से मिलने उसका कथित प्रेमी बिहार राज्य के बाराहाट थाना स्थित धोबनी गांव का 55 वर्षीय बाबूलाल यादव उसके घर पहुंचा। वह उसे अपने साथ चलने को कह रहा था, पर पीड़ित महिला ने उसके साथ जाने से साफ मना कर दिया। मना करने के बाद सनकी प्रेमी ने उसके माथे पर बैटरी का पानी छिड़क कर भाग गया, जिससे वह घायल हो गई। उसके हो हल्ला करने के बाद आसपास के लोग आए। धोनी से 15 करोड़ की धोखाधड़ी के मामले में कोर्ट ने दिया आदेश। भारतीय क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी के साथ धोखाधड़ी करने वाली Arka sport private limited and management limited के मिहिर दिवाकर, सौम्य दास एवं उनकी कंपनी के खिलाफ आपराधिक मुकदमा चलेगा। बता दें, रांची सिविल कोर्ट के न्यायिक दंडाधिकारी राजकुमार पांडे की अदालत ने 15 करोड़ रुपए के धोखाधड़ी मामले में मिहिर दिवाकर सहित तीनों के खिलाफ संज्ञान लिया है। संज्ञान लेने के बाद अदालत ने आरोपितों की उपस्थिति को लेकर समन जारी किया। इन पर धोनी को 15 करोड़ रुपए की आर्थिक क्षति पहुंचाने का आरोप है। अदालत ने 6 मार्च को सुनवाई के बाद आदेश सुरक्षित रख लिया था। यह शिकायतवाद धोनी की ओर से सीमांत लोहानी ने दर्ज कराया है। ईडी ऑफिस पहुंची आईएएस अविनाश कुमार की पत्नी प्रीति। वरिष्ठ आईएएस अधिकारी अविनाश कुमार की पत्नी प्रीति कुमार ईडी कार्यालय पहुंच चुकी है। उनसे रांची के बरियातू रोड स्थित बर्लिन अस्पताल की विवादित जमीन की अवैध तरीके से खरीद बिक्री मामले में पूछताछ करनी है। बता दें, उन्हें ईडी ने समन भेजकर बुधवार को तलब किया था। ईडी का आरोप है कि बर्लिन अस्पताल की जमीन को प्रतिबंधित की प्रकृति में छेड़छाड़ कर खरीद बिक्री की गई। जमीन घोटाले में गिरफ्तार राजस्व उप निरीक्षक भानु प्रताप प्रसाद के ठिकानों से बरामद दस्तावेज व पूछताछ में ही ईडी को उक्त जमीन के बारे में जानकारी मिली थी।
दुमका में बैल चोर पर पचास हजार और खरीदार पर पाँच लाख का जुर्माना। Jharkhand में दुमका के गोपीकांदर पंचायत स्थित ग्राम पूजाडीह में 10 मार्च को बैल चोरी को लेकर बुधवार को प्रधान भिनसरिया देवी की अध्यक्षता में पंचायती बैठक हुई, जिसमें बैल चोरी के आरोपित राजेंद्र देहरी पर पचास हजार और खरीदार पर पाँच लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया। राजेंद्र को गुरुवार को सारा पैसा जमा करने और खरीदार से सारा रुपए जमा कराने का निर्देश दिया गया। बैठक में 40 गांव के ग्राम प्रधान व करीब 500 ग्रामीणों की मौजूदगी में यह निर्णय लिया गया। राजेंद्र ने कहा है कि उसे नहीं पता है कि खरीदार ने किस हाल में उसे बैल दिया। पूजाडीह में बैल खरीदकर दोनों बैलों को पहुंचने के लिए दो सौ रुपये मजदूरी मिली थी। पीएम श्री के लिए Jharkhand के 325 स्कूल चयनित। केंद्र सरकार ने पीएम श्री योजना के तहत Jharkhand के 325 सरकारी स्कूलों का चयन किया है। इसमें सबसे अधिक 26 स्कूल पलामू जिले के हैं, वहीं गढ़वा से 25 जबकि रांची से 20 स्कूलों का चयन हुआ है। सबसे कम सात स्कूल खूंटी जिले से चुने गए हैं। राज्य सरकार ने संबंधित जिलों को चयनित स्कूलों की जानकारी दे दी है। योजना के तहत चयनित स्कूलों को राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के तहत मॉडल स्कूल के रूप में विकसित किया जाएगा। आधारभूत संरचनाओं के विकास के लिए इन स्कूलों को अगले पाँच वर्ष में 200 करोड़ रुपए दिए जाएंगे। योजना की 60 फीसदी राशि केंद्र सरकार जबकि 40 फीसदी राशि राज्य सरकार देगी। अन्य स्कूलों को भी इन्हीं स्कूलों के आधार पर तैयार किया जाएगा। जमशेदपुर के पांच बस्तियों में फैला चिकन पॉक्स। पूर्वी सिंहभूम जिला मुख्यालय जमशेदपुर के घोड़ाबांधा पंचायत की तिलका बस्ती, खापचा डोंगरी, कनपुट्टा बस्ती, धुरवा कॉलोनी और शांति नगर पांच बस्तियों में चिकन पॉक्स फैल गया है। इन बस्तियों में 26 लोग बीमार हैं। इसमें तीन बच्चे, आठ महिलाएं और पंद्रह पुरुष शामिल हैं। बता दें, इनकी जानकारी मिलने पर बुधवार को जिला सर्विलांस विभाग की टीम इन बस्तियों में पहुंची और मरीजों की जांच की। टीम ने छह मरीजों का ब्लड सैंपल लिया है, जिससे जांच के लिए मेडिकल कॉलेज भेजा जाएगा। टीम में शामिल डॉक्टर असद ने बताया है कि सभी बीमार घर पर इलाज करवा रहे हैं। लोगों को झाड़ फूंक नहीं करवाने की सलाह दी गई है। गिरिडीह में बोली कल्पना सोरेन, अंग्रेजों की तरह शोषण कर रही भाजपा। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन ने गांडे विधानसभा क्षेत्र में भाजपा पर जमकर हमला बोला। दो दिवसीय दौरे पर बुधवार को यहां पहुंची कल्पना सोरेन बेगाबांध के रास्ते फुलजोरी, पहरीडीह, आहारडीह, मेदनी सारे होते हुए केरा डाबर गांव पहुंची। वहां मुखिया संगीता सोरेन समेत कई लोगों ने कल्पना सोरेन का स्वागत किया। केरा डाबर में आयोजित सभा को संबोधित करते हुए कल्पना सोरेन ने कहा है कि गांडे की धरती उसके ससुर दिसोम गुरु शिबू सोरेन की कर्मभूमि रही है, इसलिए वह सबसे पहले गांडे की जनता से आशीर्वाद लेने पहुंची है। श्रीमती सोरेन केंद्र की भाजपा सरकार पर जमकर बरसी। हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन ने कहा है कि जिस प्रकार अंग्रेज और महाजन लोग पूर्व में लोगों को शोषण करते थे, उसी प्रकार वर्तमान समय में भाजपा सरकार सभी वर्गों का शोषण कर रही है।
बीपीएससी पेपर लीक में कोलकाता प्रिंटिंग प्रेस की मदद। बिहार लोक सेवा आयोग शिक्षक बहाली परीक्षा पेपर लीक मामले में बड़ा खुलासा हुआ है। इस मामले में गिरफ्तार मास्टरमाइंड विशाल कुमार चौरसिया ने आर्थिक अपराध इकाई ईओयू पूछताछ में कबूला है कि कोलकाता स्थित प्रिंटिंग प्रेस के कुछ कर्मियों की मदद से उसने बीपीएससी टीआरई के तीसरे चरण का प्रश्न पत्र लीक किया था। उसने बताया है कि बीपीएससी टीआरई का प्रश्न पत्र उससे पेन ड्राइव में लिया था। इसके बाद इसका प्रिंट आउट निकलवाया, इसलिए छात्रों के पास से बरामद प्रश्न पत्र में सुरक्षा कोड या बारकोड नहीं थे। Jharkhand में महिला के साथ पुरुष कर्मियों को भी मिलेगा पितृत्व अवकाश। राज्य सरकार ने Jharkhand सेवा संहिता 2000 के प्रारूप को स्वीकृति दे दी है। इसके तहत महिला कर्मियों के साथ अब पुरुष कर्मियों को भी पितृत्व अवकाश मिलेगा। राज्य सरकार ने छठे केंद्रीय वेतन आयोग की अनुशंसा के आलोक में यह निर्णय लिया है। इस प्रारूप में राज्य सरकार ने सरकारी महिला कर्मियों के मातृत्व अवकाश की अधिसीमा में वृद्धि करने के साथ पुरुष कर्मियों के लिए पितृत्व अवकाश का प्रावधान किया है। बता दें, पितृत्व अवकाश के तहत एकल पुरुष अभिभावक जिसमें अविवाहित, विधुर या तलाकशुदा शामिल हैं, उन्हें यह सुविधा प्रदान की जाएगी। सुरक्षा व्यवस्था की समीक्षा करने लोहरदगा पहुँचे आईजी। दक्षिणी छोटानागपुर प्रक्षेत्र के पुलिस महानिरीक्षक अखिलेश कुमार झा बुधवार को लोहरदगा पहुँचे। यहां उन्होंने लोकसभा चुनाव 2024 की तैयारियों और चुनाव के दौरान सुरक्षा व्यवस्था की समीक्षा की है। लोहरदगा पहुँचने पर पुलिस महानिरीक्षक को एसपी कार्यालय के सामने गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। इसके पश्चात आईजी अखिलेश कुमार झा ने जिले के वरीय पुलिस अधिकारियों के साथ लोकसभा चुनाव के मद्देनजर पुलिस अधीक्षक कार्यालय लोहरदगा में समीक्षा की है। उन्होंने क्षेत्र के बूथों की संख्या के साथ साथ सुरक्षा की तैयारी की भी समीक्षा की है। गिरिडीह में टंकी गिरने से मजदूर की मौत। गिरिडीह में बुधवार सुबह निर्माणाधीन टंकी से गिरने के कारण एक मजदूर की मौत हो गई। मृतक की पहचान मुफस्सिल थाना क्षेत्र अंतर्गत लोधी सरहचा निवासी शुभेश्वर पंडित 45 वर्षीय के रूप में की गई। घटना के बाद परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। बता दें, बुधवार को शुभेश्वर पंडित टंकी के ऊपर चढ़कर कार्य कर रहा था। इसी दौरान वह अचानक टंकी से नीचे गिर गया। घटना के बाद मौके पर मौजूद लोगों व परिजनों ने उसे इलाज के लिए गंभीर अवस्था में सदर अस्पताल लाया, जहां चिकित्सकों ने उसकी नाजुक स्थिति को देखते हुए रेफर कर दिया। बीजेपी को झटका, मांडू विधायक जेपी पटेल ने थामा कांग्रेस का दामन। इंडिया गठबंधन ने Jharkhand में भाजपा को कड़ा झटका देते हुए मांडू विधायक और सचेतक जेपी पटेल को अपने पाले में कर लिया है। दरअसल भाजपा के इस पूर्व नेता ने लोकसभा चुनाव से ठीक पहले कांग्रेस ज्वाइन कर लिया। जानकारी के मुताबिक वे हजारीबाग सीट से कांग्रेस के उम्मीदवार भी होंगे। बता दें कि वे झामुमो के दिग्गज नेता शिबू सोरेन के साथी रहे टेकलाल महतो के पुत्र हैं। टेकलाल महतो का झामुमो में एक समय बड़ा दबदबा था, लेकिन साल 2019 के विधानसभा चुनाव से ठीक पहले जेपी पटेल भाजपा में शामिल हो गए।
झुकना Jharkhand के डीएनए में ही नहीं, Kalpana Soren. Jharkhand में लोकसभा चुनाव से पहले जेएमएम को बड़ा झटका लगा है। शिबू सोरेन की बहू और दिवंगत दुर्गा सोरेन की पत्नी sita Soren बीजेपी में शामिल हो गई है। इस घटनाक्रम के बाद Jharkhand की राजनीति एक बार फिर से गर्म हो गई। वहीं Kalpana Soren का इस मामले पर पहला रिएक्शन सामने आया। Kalpana Soren ने पूर्व सीएम हेमंत सोरेन के आधिकारिक एक्स अकाउंट से पोस्ट करते हुए इस मामले पर अपनी टिप्पणी लिखी। उन्होंने अपने पोस्ट में दुर्गा सोरेन और हेमंत सोरेन की तस्वीर साझा की है। साथ ही उन्होंने दुर्गा सोरेन और हेमंत सोरेन के बीच की घनिष्ठता का भी जिक्र किया। हेमंत सोरेन के आधिकारिक सोशल मीडिया अकाउंट एक्स पर लिखते हुए Kalpana Soren ने बताया है कि हेमंत सोरेन के लिए दिवंगत दुर्गा सोरेन केवल बड़े भाई के रूप में नहीं बल्कि पिता तुल्य रहे हैं।